हेलो फ्रेंड्स, मैं आदित्य और आपके अपने यूट्यूब चैनल always study में आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताया करिए कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए। आज हम लोग देखेंगे जीव विज्ञान का एक टॉपिक है मानव पाचन तंत्र। ठीक है, मानव पाचन तंत्र, इस पर आज बात करेंगे, इसके कुछ क्वेश्चन देखेंगे। ये मानव पाचन तंत्र है, बहुत अच्छे तरीके से तो क्लियर नहीं हो रहा होगा, लेकिन मैंने कोशिश की है। अगर आपको अच्छे तरीके से समझ में आया तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। आगे जो है आपको इमेज अच्छे तरीके से समझा दिया जाएगा, क्वेश्चन आंसर क्या की क्या क्या चीज़ें हैं वो चीज़ें थोड़ा थोड़ा शायद दिख रहा होगा। चलिए बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है, मानव पाचन तंत्र से जुड़ी ग्रंथियों का नाम बताइए। लार ग्रंथियाँ और अग्नाशय, लार ग्रंथियाँ और यकृत, यकृत और अग्नाशय, और लार ग्रंथियाँ, यकृत और अग्नाशय। तो इसमें जो विकल्प डी है आपका ये सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मानव पाचन तंत्र की प्रक्रिया में शामिल चरणों को सही अनुक्रम में व्यवस्थित रखें। पाचन, अंतर्ग्रहण, आत्मसात करना, विसर्जन और अवशोषण। अगला देखते हैं, अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, आत्मसार, आत्मसात और विसर्जन। और देखते हैं विकल्प जो है इसका। अगला विकल्प है विसर्जन, अवशोषण, पाचन, आत्मसात और आत्म अंतर्ग्रहण अंतर्ग्रहण। अगला देखते हैं आत्मसात, अवशोषण, अंतर्ग्रहण, पातन और विसर्जन। तो जो इसका सही विकल्प बी जो है सही है, अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, आत्मसात और विसर्जन। ठीक, विकल्प बी आपका ये इसमें सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग जो है। अगला क्वेश्चन है, शरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन शुरू होता है? तो शरीर के किस अंग में प्रोटीन का पाचन शुरू होता है, कौन सा है देखते हैं। अग्ना अग्नाशय, पेट, छोटी आंत और बड़ी आंत। तो किसमें जो है प्रोटीन का पाचन शुरू होगा? विकल्प बी ये जो है पेट, पेट में प्रोटीन का पाचन होता है। ठीक है, विकल्प बी आपका सही है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, एसिड का क्या काम होता है? यह पेप्सिन एंजाइम को प्रभावी बनाता है, यह भोजन के साथ पेट में प्रवेश कर सकने वाले बैक्टीरिया को मारता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सिर्फ ए, सिर्फ बी, बी तीसरा विकल्प है ए और बी दोनों, मतलब ना ए ना बी कोई नहीं। इसमें जो विकल्प आपका सी है वो आपका विकल्प सही है, पहला और दूसरा, मतलब कि दोनों आपका ये सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भोजन प्रणाली में सबसे बड़े हिस्से का नाम बताइए। बड़ी आंत, छोटी आंत, यकृत और पेट। तो सबसे बड़ी प्रणाली का नाम जो है वो है छोटी आंत। ठीक है, छोटी आंत सबसे बड़ी भोजन प्रणाली का एक हिस्सा है। आगे बढ़ते हैं, भोजन का पूर्ण पाचन होता है पेट में, छोटी आंत में, अग्नाशय में, बड़ी आंत में। तो भोजन का जो है पूर्ण पाचन जो है छोटी आंत में होता है। ठीक है, छोटी आंत में पूर्ण पाचन होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला, यकृत द्वारा निकलने वाले बाइल जूस का क्या काम होता है? यह भोजन को क्षारीय बनाता है, यह भोजन को अम्लीय बनाता है, यह भोजन को तोड़ता है, इनमें से कोई नहीं। तो जो विकल्प आपका ए है भोजन को क्षारीय बनाता है, विकल्प ए आपका सही है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, शरीर में मौजूद सबसे सख्त सामग्री का नाम बताइए। डेंटिन, पल्प, इनामेल, इनामेल, इनमें से कोई नहीं। तो जो शरीर में सबसे मजबूत तख्त सामग्री है वो है विकल्प सी इनामेल। ठीक है, इनामेल आपका जो है ये विकल्प बी आपका, विकल्प सी आपका इनामेल सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। शरीर के किस अंग के हिस्से को भोजन अवशोषित होता है? शरीर के किस हिस्से में भोजन अवशोषित होता है? छोटी आंत, बड़ी आंत, पेट, यकृत। तो आपके जो है शरीर के किस हिस्से में भोजन अवशोषित होता है? तो वो है जो है छोटी आंत। ठीक, छोटी आंत में विकल्प आपका ए जो है वही सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। यकृत में, यकृत में कार्बोहाइड्रेट के रूप में संचित अपचय, अपचय भोजन कहलाता है। पल्प, ग्लूकोज, ग्लाइकोजन, इसके बाद कार्बोहाइड्रेट। तो आपका विकल्प जो है सी जो है ग्लाइकोजन, ये आपका जो है कहलाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.